तो दोस्तों ये है अपनी washing machine जिसमें आज आप मल्टी बफर लगाना सीखेंगे, वो किस तरह से लगाएंगे इस वीडियो में आज आपको यही जानकारी मिलेगी। और कोई भी washing machine हो उसके अंदर मल्टी बफर लगाया जा सकता है और वो कितनी आसानी से लगा सकते हैं आप, इस वीडियो में आप ये भी जान जाएंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आप जानते हैं कि किस तरह से मल्टी बफर लगाएंगे। जैसा कि आपको मल्टी बफर लगा हुआ दिखाई भी दे रहा है और आज हमें ये चेंज करना है और चेंज करके आपको दिखाएंगे कि किस तरह से आपको ये लगाना है। तो दोस्तों इसमें वही है कि आवाज़ करता है ये और इसको हम चेंज करेंगे। तो ये जो ऊपर का कवर आप देख रहे हैं इसके नट खोल लीजिए अच्छे से सारे के सारे, और ये ड्रेन की बेल्ट ज़रूर हटा लें और जो इसकी ब्रेक की जो बेल्ट आई होती है वो भी हटा लें। उससे होगा ये कि जब भी आप इसको ऊपर उठाएंगे खोल के ये अच्छे से ऊपर उठ जाएगा, जिससे कि आप ड्रम निकाल पाएंगे, क्योंकि हमें सील लगाने से पहले ड्रम हटाना है। तो देखिए हमने ऊपर का कवर खोल लिया है। मैं आपको शॉर्ट में समझा रहा हूँ धीरे धीरे वीडियो काट के, ताकि ताकि आपको जो मेन मेन चीज़ें हैं वो दिखाई दे जाएँ। तो आप सिंपल से इसको जो नट दिखाई दे रहे हैं आपको पुली पे, देखिए अभी दिखाता हूँ मैं, तो शायद आपको सही से नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन ये जो अंगूठे के पास आपको एक नीचे वाला नट है और एक ऊपर वाला नट है, वो ऊपर वाला नट आपको खोल देना है ताकि हमारा ड्रम फ्री हो जाए और हम ऊपर से इसको निकाल लें। तो गोटी की सहायता से हम उसको खोल के कुछ इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। ये बाहर आप देख सकते हैं रखा हुआ है। खैर ये चटका भी है, थोड़ा सा टेढ़ा भी हो सकता है और शायद है भी थोड़ा सा टेढ़ा, लेकिन चल जाएगा, इतना नहीं है। मेन चीज़ ये है इस वीडियो में कि आज हम seal change करेंगे, इसकी जो मल्टी बफर है वो किस तरह से चेंज करेंगे। तो ये पुरानी सील है इसकी और ये हम हटा के आज नई लगाने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा ड्रम तो बाहर निकल चुका है। अब हम इसको किस तरह से चेंज करेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो में समझते हैं। तो ये दोस्तों हमने निकाल लिया है इसमें। देखिए दोस्तों बने रहिए वीडियो पे, मैं आपको हर चीज़ समझाऊंगा। आपको निकाल तो दिया है, आपने देखा होगा निकाल दिया है, लेकिन मैं लगाना भी सिखाऊंगा। उससे पहले जब भी आप सील को निकाल के इस पर लगाएंगे तो आप ये अच्छे से साफ़ कर लें जो किनारी इसकी दिखाई दे रही है, और फेविबॉन्ड अच्छे से लगा लें किनारी पे। उससे होगा ये कि पानी लीकेज की समस्या बंद हो जाएगी इसकी। आप इस तरह से भी लगा सकते हैं, इसको कस सकते हैं, लेकिन फेविबॉन्ड लगा देंगे तो और मजबूती बन जाएगी, जिससे कि मोटर काफ़ी लंबे समय तक चल सकती है आपकी। तो इस तरह से ऊपर से डाल देनी है आपको ये, और बाकी का ये जो नीचे का पंजा है इसको कस देना है चूड़ी पे। तो देखिए दोस्तों हमारी सील तो लग चुकी है, हमने वो कस भी दिया है। तो चलिए दोस्तों आगे वीडियो में जानते हैं कि आपको आखिरकार ये सील बफर लगानी किस तरह से है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लेकिन आपके लिए अभी भी कुछ समझाने के लिए रह गया है जो मैं समझ सकता हूँ कि वीडियो में सही से आपको नहीं दिखाई दिया होगा। तो ये एक पुराना मल्टी बफर है जिसको मैं एक समझा देता हूँ आपको ये किस तरह से। आपने ये तो देख लिया है कि लगाना कहाँ पे है, लेकिन आप ये भी समझ लीजिए कि लगाना इसको किस तरह से है। मैं वीडियो में आपको सही से नहीं दिखा पाया क्योंकि वहाँ पे स्पेस कम था washing machine के अंदर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक मल्टी बफर है और आपको सिंपल तरीके से इसको मैं एक बार समझा देता हूँ आपको।
ये इस तरह से होता है और ये नीचे से कसने के लिए ताकि ये अच्छे से पकड़ बना सके। तो आपको सिंपल से फेविबॉन्ड यहाँ पे लगा देनी है किनारी पे, रबड़ पे, आप देख सकते हैं। यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको लगा देनी है और ये ऊपर से इस तरह से डालेंगे आप तो ये नीचे की तरफ आ जाएगा जहाँ से आपकी मोटर दिखाई देती है आपको। बस ये सिंपल है, वहाँ से आपको ये कस देना है। इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज आपको घुमाना है ये और ये कस जाएगा। बस आप एक चीज़ ये हमेशा याद रखिए कि जब भी आप इसको कसते हैं इस तरह से, एक जने की मदद से, किसी अपने साथी की सहायता से इसको ऊपर से पकड़वा लें, ऊपर से वज़न रखवा लें इस पर, ताकि ये साथ के साथ ना घूमे जब आप कसें। और सिंपल फिर आपको इस तरह से इसको टाइट कर देना है और अच्छे से इसको टाइट कर दें ताकि ये नीचे से यहाँ से लीक ना करे, मोटर पे पानी ना जाए। दोस्तों मैं एक चीज़ आपको और बता सकता हूँ, वो ये है कि अगर आपकी जो ड्रायर है, अगर कब कई बार ऐसा होता है कि आवाज़ करने लगता है, चैं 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 की बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, तो इस वीडियो में ये भी समझ लीजिए आप कि आपको ये जो बुश दिखाई दे रहा है ये, और जो साफट आती है ड्रम की, मोटर से अटैच होती है, वहाँ पे आपको कोई ग्रीस हो तो वो भी अच्छा रहेगा, या आपके पास ऑयल है मशीन का तो इस पे लगा सकते हैं। इसको थोड़ा सा ऊपर उठा दें और कपड़े की या अपनी उंगली की सहायता से साफट पे लगा दे ताकि ये सही से फ्री हो जाए और आवाज़ आपकी बंद हो जाएगी कुछ दिनों तक। अगर उसके बाद भी काफ़ी आवाज़ आती है तो आप इसको चेंज करवा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और ये जानकारी किसी और तक भेजना चाहते हैं तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अपना फुल सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखिए। ऐसी ढेर सारी वीडियो आपके लिए हम लेके आते रहेंगे जिससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलेगा।